जय हिंद सभी मेरे प्यारे भाइयों, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। हमारे YouTube channel U H Q army job में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों फाइनली यहाँ पे एक और सेंटर की भर्ती आ चुकी है ऑफिशियल चार्ट के साथ, और साथ में यहाँ पे फुल चार्ट मेरे पास आ चुका है, पीडीएफ फाइल मेरे पास आ चुकी है। कैसे आप डाउनलोड कर पाओगे वो आपको इस वीडियो में पता ही चल जाएगा। वीडियो को पूरा देखिएगा, किसी भी तरह के डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हो। आपसे एक भाई रिक्वेस्ट है कि भाई चैनल को SCRIBE जरूर कर लेना और बेल आइकन के बटन को जरूर प्रेस कर देना भाई, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो सत्तर हज़ार सब्सक्राइबर हमारे हो चुके हैं आपके प्यार और सपोर्ट की वजह से। तो अब सबसे पहले आपको यहाँ पे हम दिखा देते हैं पीडीएफ फाइल। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो ये पीडीएफ फाइल आपको जल्दी ही वीडियो देखने के बाद मिली जाएगी भाई, ठीक है। तो वो कैसे मिलेगी वो आपको इस वीडियो को पूरा देखने के बाद ही पता चलेगा। अब सबसे पहले बात कर लें सेंटर का नाम Madras engineer group and centre, MEG centre, जो कि सेंटर ये बेंगलोर में पड़ता है। 30 जुलाई 2022 को सेंटर के द्वारा इस नोटिस को जारी किया गया था। और बात करें कि इस सेंटर पे भर्ती कब से होगी, 29 अगस्त 2022 को इस सेंटर पे भर्ती होगी भाई, ठीक है, MEG सेंटर के अंदर। वही अग्निवीर से रिलेटेड यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन बेनिफिट्स जो कि आपको पढ़ लेने हैं, हालांकि आपने पहले पढ़ लिए होंगे ये चीज़, तो इनको हम थोड़ा इग्नोर करते हैं और नीचे की तरफ चलते हैं जिसमें मेन इंपॉर्टेंट बात है जो आपके लिए, उसके तरफ यहाँ पे लेके चलते हैं भाई, ठीक है। अब नौवें पॉइंट में अगर आप देख सकते हो यहाँ पे आपका जो मेन पॉइंट स्टार्ट हो जाता है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे 29 अगस्त 2022 को यहाँ पे आपकी भर्ती स्टार्ट हो जाएगी एम MEG सेंटर के अंदर। और रिपोर्टिंग कहाँ करनी है आपको, यहाँ पे जैसे कि देख सकते हो training battalion three M S gate, M S Nagar gate, Madras engineer group and centre भाई, ठीक है। यहाँ पर आपको रिपोर्टिंग करनी है। अब यहाँ पे एक चीज़ और आप नोटिस कीजिए, यहाँ पे थोड़ा आपको समझने वाली बात है, जो अग्निवीर जनरल ड्यूटी मतलब जो रिलेशन कैंडिडेट्स हैं उनके लिए है। यहाँ पे आप समझ लीजिए पहले, जो ऑल इंडिया से ऑल क्लास, ऑल इंडिया से ऑल क्लास वाले ओनली MEG सेंटर में जिनका पास MEG का रिलेशन सर्टिफिकेट है वो ऑल इंडिया से भर्ती देख सकता है, सभी कास्ट वाले भाई, ठीक है। अब नीचे आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा है ऑल क्लास, ठीक है, सभी कास्ट जो भी आपकी कास्ट है वो ओनली साउथर्न जोन से बिलोंग करते हैं। जैसे कि स्टेट का नाम लूँगा वही ऑल कास्ट इसमें अप्लाई कर सकती है, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, कर्नाटका, केरला, गोवा एंड पांडिचेरी, अंडमान निकोबार द्वीप, लक्षद्वीप भाई। ये सभी जो मैंने नाम लिए हैं स्टेट के, इसमें अदर सेंटर वाले भी जा सकते हैं, जो जिनके पास अदर सेंटर का रिलेशन सर्टिफिकेट है और उनकी कास्ट कोई भी हो, वो सभी इस स्टेट से जो बिलोंग करते हैं वो सभी MEG सेंटर में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्पोर्ट्समैन की भर्ती भी होगी और उसमें आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा है स्पोर्ट्समैन के लिए जो स्टेट और।
यहाँ पे इंटरनेशनल और नेशनल लेवल का चलेगा भाई, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो और आप यहाँ पे पढ़ सकते हो भाई, ठीक है। अब नीचे अगर आप आते हो यहाँ पे थोड़ा और हम डिटेल में चलते हैं कि भाई यहाँ पे जो स्पोर्ट्समैन वाले वाले बच्चे हैं उनको 25 अगस्त 2022 को सेंटर में रिपोर्टिंग करनी है भाई, ठीक है। उनकी उस दिन ट्रायल और स्क्रीनिंग होगी, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे बात करें डीएससी और टीए का भी रिलेशन सर्टिफिकेट चलेगा, बट उनकी जो प्रायोरिटी रहेगी मेरे ख्याल से फाइव प्रायोरिटी रहेगी भाई, ठीक है। नीचे चलें तो यहाँ पे थोड़ा इन्फॉर्मेशन दी है कि भाई उनतीस अगस्त को सुबह साढ़े चार बजे आपको रिपोर्टिंग करनी है, वो training battalion three M S Nagar gate M E G centre के अंदर भाई, ठीक है। नीचे वही नो रिस्क सर्टिफिकेट, कोविड नाइन्टीन का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। नीचे अगर आप आते हो तो यहाँ पे एज कट ऑफ के बारे में बताया गया, जो कि आप देख सकते हो। अग्निवीर जीडी, अग्निवीर स्पोर्ट्समैन दोनों की एज कट ऑफ सेम रहेगी। एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल 2005 यहाँ पे रखी गई है भाई, ठीक है। नीचे अगर चलते हैं तो यहाँ पे शेड्यूल यहाँ पे बताया गया है कि 25 अगस्त को यहाँ पे स्पोर्ट्समैन के ट्रायल चलेंगे। अब बात करें गेम कौन से हैं, बॉक्सिंग, स्विमिंग, सीलिंग, हॉकी, ये सभी गेम इस सेंटर में होने वाले हैं। और ओपन कैटेगरी ये जो कैंडिडेट्स है, मतलब ओपन स्पोर्ट्समैन कैटेगरी भर्ती होगी आपकी यहाँ पे भाई, ठीक है। उनतीस अगस्त को यहाँ पे इनिशियल डॉक्यूमेंट और 1600 मीटर की रनिंग होगी, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। मैंने बता दिया आपको रिपोर्टिंग कहाँ करनी है और कितने बजे आपको करनी है। तीस अगस्त को यहाँ पे फिजिकल फिटनेस टेस्ट और फिजिकल मैनेजमेंट टेस्ट होगा। इकतीस अगस्त को यहाँ पे फाइनल डॉक्यूमेंट चेक होंगे आपके और फिर आपका मेडिकल हो जाएगा चार सितंबर के बाद। पंद्रह अक्टूबर को आपका एडमिट कार्ड इशू होगा। सोलह अक्टूबर को आपका कॉमन एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा। यहाँ पे क्वालिफिकेशन के बारे में दी है, जो कि आप पढ़ सकते हो आराम से। नीचे अगर आप आते हो तो यहाँ पे कुछ फिजिकल रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन है और हाइट वेट चेस्ट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन दी हुई है भाई, ठीक है। अगर नीचे आते हो तो यहाँ पे एग्ज़ाम के बारे में आपको मेडिकल फिट होने के बाद आपको बता दिया जाएगा। अभी यहाँ पे कोई इन्फॉर्मेशन दी नहीं है इस चार्ट के अंदर भाई, ठीक है। नीचे आते हो तो भाई यहाँ पे थोड़े डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताया कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके आने हैं। स्पोर्ट्समैन की बात करें तो ये सभी गेम आपको बता दिए, ये आपके गेम होने चाहिए। टू ईयर वैलिड आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। बाकी इसमें और सब बेसिक इन्फॉर्मेशन है। बाकी आपको ये चार्ट चाहिए तो मेरे टेलीग्राम ग्रुप से आपको मिल जाएगा और मेरी वेबसाइट से भी, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। जय हिंद, जय भारत।